हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुसके में हम उपचार नुसके चैनल में रोजाना एक लिटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं अगर आप हमसे जुढना चाहते हैं तो आप उपचार नुसके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें कन्या राशी पर 2019 प्यार पैसा नौकरी और स्वास आज हम आपको बताएंगे कन्या राशी के लोगों के लिए कैसा रहने वाला है साल 2019 इसमें हम जानेंगे कन्या राशी के लोगों का स्वभाव, सिक्षा, करियर, लव लाई, आर्थी किस्ति और उनका स्वास्त कैसा रहेगा आने वाले साल 2019 में सबसे पहले बात करते हैं कन्या राशी के लोगों के लखी चीज़ों के बारे में लखी नमबर 5, 14, 23, लखी डे, बुद्धवार, रविवार और शुक्रवार, लखी स्टोन, पन्ना, लखी कलर हरा आईए जानते हैं कन्या राशी के लोगों के स्वभाव के बारे में कन्या राशी के जातक प्रभावशाली व्यक्तित्व वाली होते हैं, इनकी बौधिक शम्ता बहुत अधिक तेज होती है ताइम मेनेजमेंट में भी ये परफेक्ट होते हैं, ये अपनी परिवार से बेहब लगाव रखने वाले होते हैं इस राशी की महिलाएं घर के कारियों में निपुन होती हैं, अपने भविशे को लेकर ये काफी सतर करहती हैं मेहनती होने के कारण ये प्रतेक कारी को खुद करना चाहते हैं, ये अपनी कारी कुशलता के कारण हर जगह पर वावा ही बटोरते हैं ये दूसरों के सामने संतुलित व्यभार करना बहुत अच्छी तरह से जानते हैं जीवन में आने वाली चुनोतियों का सामना भी ये डटकर करते हैं कन्या राशी के जातक तेज दिमाख वाले होने के कारण लाइफ में सब कुछ पाते हैं अब बात करते हैं कन्या राशी वालों के लिए साल 2019 में कैसी रहने वाली है उनकी लव लाइफ राशीफल 2019 के अनुसर यह साल प्रेमियों के लिए शानदार रहने वाला है कन्या राशी के कुछ जातकों की फ्रेंशिप प्यार में बदल सकती है साल के मद्ध में आपके प्रेम संबंदों में मधूरता आएगी आप अपने पार्टनर के साथ किसी रोमैंटिक डेट पर जाने की प्लानिंग कर सकते हैं इस वर्ष आपके जीवन में किसी नए रिष्टे की शुरुआत हो सकती है इस साल आप अपने पार्टनर के साथ विदेश यात्रा पर भी चाह सकते हैं यदि आप किसी से प्यार करते हैं और शादी के लिए प्रपूस करना चाहते हैं तो आपकी ये कोशिस इस साल काम्याब हो सकती है इस वर्च आपकी लव मैरेज के यूग भी बन रहे हैं अब बात करते हैं सकन्या राशीवालों के लिए साल 2019 में कैसी रहेगी उनकी शिक्षा राशीवाल 2019 के अनुसर चात्रों के लिए यह साल शुब रहने वाला है लेकिन सिक्षा में और बहतर परिणाम के लिए और अधिक महनत करें सिबल सर्विस, मेडिकल, इंजिनियरिंग एक्जाम के त्यारी करने वाले चात्रों के लिए भी यह साल शुब रहेगा साल के मध्य में कुछ चात्रों में एकागरता की कमी भी देखने को मिल सकती है एकागरता बढ़ाने के लिए आप योग का सहारा ले सकते हैं सिक्षा से जुड़े कारियों के लिए आपको आपके बड़ों का सहयोग मिलेगा जिससे आपके होसलों में वृद्धी होगी जो भी विद्यार्थी हायर एजुकेशन के लिए विदेश जाना जाते हैं उन्हें भी सफलता मिलने की संभावना है आप बात करते हैं साल 2019 में सकनिया राशी के वालों की नौकरी और विफसाई के बारे में राशीफल 2019 के अनुसार करियर के दृष्टी से ये साल आपके लिए खास रहने वाला है इस साल आपको नौकरी में प्रमोशन मिलने की संभावनाए बन रही है यदि आप नौकरी बदलने के बारे में विचार कर रहे हैं तो इस साल आपको अच्छे आपर मिल सकते हैं सौफ्ट्वियर और मैनेजमेंट जैसे छेट्रों से जुड़े लोगों के लिए भी यह साल शुब रहेगा हैं जानती का माहल बना रहेगा घर के बड़े मोड़ों का स्वास्ट भी उत्तम रहेगा जीवन साथि के साथ आप यादकार समय बितारेंगे घर में महमानों के आने से माहल खुशनमा बनेगा साल के आखरी में घर परिवार में कोई मांगली कारे संपन्य हो सकता है जीवन साथी की ओर से भी आपको कोई बड़ी खुशकवरी मिल सकती है इस साल आप अपने परिवार के साथ किसी धार्मे किसल की आत्रा पर भी जा सकते हैं परिजनों के साथ आप अच्छा समय व्यतीत करेंगे जिससे परिवार के सदस्यों में आपसी में जोड़ बढ़ेगा अम बात करते हैं साल 2019 में कन्या राशी की आर्थिक इस्तिति के बारे में राशी फल 2019 के अनुसार इस साल आपका आर्थिक जीवन काफी मजबूत रहने वाला है यदि आप इस साल समझदारी के साथ आर्थिक मिरने लें तो आपको अच्छा धनलाब हो सकता है कन्या राशी के वो जातक जो किसी व्यवसाई से जुड़े हैं इस वर्ष व्यवसाई में पूजी का निवेश कर अपने बिजनस का विस्तार करने में सफल हो सकते हैं साल के मद्ध में आर्थिक लेंदेन और फैसलों में आपको खासा साथधानी रखने की जरुरत होगी किसी पर भी आंक मुद कर विस्वास करने से बचें जो के मरे कारियों में इस साल आपको अच्छा मुनाफ़ हो सकता है अब बात करते हैं साल 2019 में करन्या राशी के लोगों के स्वास्त के बारे में भविश्यफल 2019 के अनुसार इस साल आपका स्वास्ते बहतर रहेगा आप पुरे साल भर जोस और उर्जय का अनुभव महसूस करेंगे नियमित योग और व्यायान से आपकी सेहत अच्छी बनी रहेगी सेहत मन रहने के लिए योग और ध्यान का सहारा ले सकते हैं किसी भी तरह का तनाव लेने से बचें दोस्तों अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हों तो आप उप्चार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूले